इस वीडियो में बात करने वाले हैं AstroSage एप्लीकेशन के बारे में। क्या ये एप्लीकेशन रियल है या फेक, इससे कैसे पंडित जी से बात करते हैं फ्री में, कितना रुपया पंडित जी को देना होगा जो एस्ट्रोलॉजी बताते हैं, क्या ये सही सही बता पाते हैं। तो सारा कुछ इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और सिखाऊंगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, उसके बाद आपको एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अब आपसे जो भी परमिशन मांगे उस परमिशन को आपको एक एक करके अलाउ कर लेना है। अब यहाँ पर आप लोग इस एप्लीकेशन को किस लैंग्वेज में यूज करना चाहते हो, आपको अपने लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं अभी इंग्लिश में रखना चाहता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको एक अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। जैसे मोबाइल नंबर डालोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, तो उस ओटीपी के डालकर आपको साइन अप कर लेना है। जैसे ही आप लोग अपना ओटीपी डाल दोगे तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जेंडर डालना है और आपका डेट ऑफ बर्थ डालना है और आपका जन्म किस टाइम पर हुआ है वो डालना है और आपका बर्थडे प्लेस डालना है। उसके बाद आप लोग मैरिड हो या सिंगल यहाँ पर डालना है। और अभी आप लोग का क्या करते हो, एक स्टूडेंट हो तो यहाँ पर एक स्टूडेंट सेलेक्ट करेंगे, बिजनेसमैन हो तो बिजनेसमैन सेलेक्ट करेंगे। तो जो भी पर्सन हो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। लेकिन मैं कहूँगा कि आप लोग यहाँ पर कुछ भी ओरिजिनल मत डालना, क्योंकि आगे ये बताऊँगा कि क्या होता है क्या नहीं। तो चलिए आप लोग यहाँ पर कुछ भी डाल लेना। अब जैसे ही आप लोग अपना सारा डिटेल वगैरह डालकर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप लोग को पहला चैट जो कि फ्री में मिलता है, लगभग आप लोग को दो से तीन मिनट आपको फ्री में चैट करने का मिलता है। तो जो आपने डिटेल डाला होगा वही यहाँ पर सेंड हो जाता है और उसके अनुसार ही यहाँ पर आपको बताया जाता है। तो मैं आपको यहाँ पर जो बताया कि आप लोग अपना कुछ भी रियल मत डालना, क्योंकि यहाँ पर हम पूछेंगे अपने बारे में, नहीं तो जो साइन अप किया था उसी अनुसार आपको बताया जाता है। तो चलिए, अगर आपको यहाँ पर फ्री में कुछ पूछना है तो आप लोग पूछ सकते हो। इसके अलावा अगर यहाँ पर अगर आप लोग फ्री में नहीं पूछोगे तो फिर आपको किसी भी एस्ट्रोलॉजर से बात करने के लिए आपको पैसा देना पड़ता है। जिस तरीके से आप लोग एस्ट्रोटॉक एप्लीकेशन को इस यूज करते हो, पंडित जी एस्ट्रोटॉक यूज करते हो।
उसी प्रकार से इसमें भी आप लोग पंडित जी से बात कर सकते हो और आपको इनको पैसा देना पड़ेगा। अब इनको कितना पैसा देना पड़ेगा यहाँ पर आपको सारा कुछ बताता हूँ। अब यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आप लोग को सबसे पहले किस रिलेटेड किस एस्ट्रोटॉक से बात करना है उनसे बात करने के लिए आप लोग को यहाँ पर एस्ट्रोटॉक पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर जो जितने भी एस्ट्रोटॉकर हैं यहाँ पर सभी लोग आ जाएंगे। तो अगर आप लोग किसी भी एस्ट्रोलॉजर से बात करना चाहते हो तो यहाँ पर आप लोग को एक मिनट बात करने के लिए इनको आपको चौबीस रुपया देना पड़ेगा। तो जैसे ही आप लोग अगर चैट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको मिनिमम जो बैलेंस मेंटेन करना है वो आपके बैलेंस यहाँ पर एक सौ बीस रुपया आपके अकाउंट में होना चाहिए, तभी आप लोग बात कर सकते हो। इस तरीके से आपको हर एक एस्ट्रोलॉजर का अलग-अलग प्राइस है, अलग-अलग उनका रेट है। तो जैसे कि अगर आप लोग इनसे बात करना चाहते हो तो इनका जो प्राइस है चैट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके अकाउंट में पचहत्तर रुपया होना चाहिए। मतलब कि यहाँ पर अगर आप लोग पचास साठ रुपये का रिचार्ज किए हो तो आपका वो पैसा पानी में चला जाएगा। अब आप लोग यहाँ पर देखो, सबसे पहले अगर आपको किसी भी स्ट्रोकर से बात करना है तो आपको इसमें रिचार्ज करना पड़ेगा। तो इसके लिए आप लोग को यहाँ पर वॉलेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो जैसे ही यहाँ पर अगर आप लोग पच्चीस रुपये के रिचार्ज करते हो तो आपको यहाँ पर गेट पचास रुपया यहाँ पर आपको पच्चीस रुपया बोनस में मिल जाएगा अगर फर्स्ट टाइम रिचार्ज करते हो तो। अब यहाँ पर जैसे कि अगर आप लोग सौ रुपये का इसमें रिचार्ज करोगे तो यहाँ पर आपको अठारह रुपया जीएसटी देना पड़ेगा। यहाँ पर आपको सौ रुपये के रिचार्ज पर आपको एक सौ अठारह रुपया पेमेंट करना पड़ेगा अपने अकाउंट से, और आपका जो अठारह रुपया है वो जीएसटी चला जाएगा। तो ये बात सुनकर मुझे हंसी आई कि इस एप्लीकेशन में अगर आप लोग सौ रुपये के रिचार्ज करते हो तो अठारह रुपया अलग से पेमेंट करना देना पड़ेगा। अगर आप लोग पाँच सौ रुपये का यहाँ पर रिचार्ज करते हो तो यहाँ पर आप लोग को नब्बे रुपया जो कि जीएसटी देना पड़ेगा अठारह परसेंट का। तो यहाँ से मैं कहूँगा कि अगर आपको रिचार्ज करना है तो पचास साठ रुपया करके एक बार चेकआउट कर लेना। बाकी मैं आपको बता देता हूँ कि ये एप्लीकेशन जो एस्ट्रोलॉजर होते हैं वो सही बताते हैं या फिर फेक।
तो देखिए, मैंने भी काफ़ी सारे दो तीन एस्ट्रोलॉजर से बात किया, लेकिन यहाँ पर कोई भी सही सही नहीं बता पाते हैं। यहाँ पर पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा आपको लोग फेक बताते हैं। अगर आप लोग अगर आपकी शादी हो गई है और आप लोग उनसे पूछोगे तो आप कहेंगे कि आपका जल्द ही शादी होने वाला है, तो ऐसे कुछ बताते हैं अलग-अलग तरह के। मैंने तीन चार एस्ट्रोलॉजर से बात किया तो तीनों चारों एस्ट्रोलॉजर अलग-अलग बताया, इसलिए मैंने कहा कि आप लोग अपना डेट ऑफ बर्थ सारा कुछ गलत डालना, ताकि जब उनसे बात करो अपना रियल कुछ भेजो तो सही से वो बता नहीं पाते हैं। बाकी यही था। अगर आप लोग को यहाँ पर फ्री में एस्ट्रोलॉजर्स को देखना है तो यहाँ पर आप लोग लाइव वाले ऑप्शन पर आ जाना। यहाँ पर आपको लाइव में जो दिख बताया जाता है, यहाँ पर आप लोग लाइव रहते हैं एस्ट्रोलॉजर, तो उनको काफ़ी सारे लोग देखते हैं, तो वहाँ पर तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। बाकी जो था मैंने आपको बता दिया है। अगर आप लोग का अगर लव का प्रॉब्लम है तो लव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना। अगर आप लोग शादीशुदा हो तो मैरिड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना। तो इस तरीके से अगर आप लोग बिजनेस में चाहते हो, एजुकेशन में चाहते हो, तो अलग-अलग तरह के अलग-अलग एस्ट्रोलॉजर हैं। तो यहाँ पर आप लोग कैटेगरी में जाकर देख सकते हो किस एस्ट्रोलॉजर से आपको बात करना है। तो इस तरीके से ये एप्लीकेशन था, इसके बारे में मैंने आपको ए टू जेड बता दिया है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप भी कुछ जाने होंगे, कुछ सीखे होंगे। तो वीडियो अगर पसंद आया हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना। अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ताकि मैं आपका रिप्लाई दे सकूं। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में।